दोस्तों एजिप्ट यानी के मिश्ट दुनिया की सबसे पुरानी सभिताओं में से एक है इसकी धर्ती के नीचे नजाने कितने रहे से दफन है तो एलियन्स से लेकर कॉफिन बॉक्सेज और प्राचीन एजिप्शियन बल्ब्स तक आज हम आपको 10 ऐसी अजीबो गरीब ची जानी के जैसा लगता है ये सिर लाइम स्टोन से बने हुए लगते हैं और ये लगभग 2613 से 281 बीसी के समयकाल के दोरान के हैं क्योंकि ये वास्तविक सिर तो नहीं है फिर ये सवाल दिमाग में उठता है कि ये आखिरकार यहीं क्या कर रहे थे इस रहसे से अभी तक धरती में से साबोत निकले हैं बलकि कुछ से टूटी फूटी अवस्था में मिले हैं उन टूटे फूटे सिर के कान नहीं थे और उन पर काफी लंबे लंबे निशान भी थे तितिहासकार सबसे पहले इस बात को लेकर हैरान थे कि इन सिर के कान क्यों नहीं है और इनके लं पिरामिट दुनिया के आतिहासिक चीजों में सबसे पुराने हैं ये लगभग 4500 साल पुराने हैं और इनकी लंबाए 146.7 मीटर यानी 483.5 है वैग्यानिक ये अच्छी तरह से जानते हैं कि इन बड़े-बड़े पिरामिट्स के अंदर बड़े-बड़े कमरें बड़े चे कि इन पिरामिट्स में एक कमरा है जो 30 मीटर लंबा है यानी 100 फिट का कमरा ये कमरा पिरामिट के अंदर मौजूद Grand Gallery के पास थे था इसके बारे में अभी तक खोज की जा रही है कि ये कमरा क्या है और वैग्यानिक इसके लिए रोबोट्स की मदद से पिरामिट के अंदर रिसर्च कर रहे हैं इजिप्शियन सभिता के लोगों का इलियन्स की दुनिया से कोई संपर्क रहा होगा इजिप्शियन रिगिस्तान में ऐसी 16 काईट्स को देखकर वैग्यानिकों का ये कहना है कि उनके पास इस बात के पखता सबूत मौजूद हैं कि ये लाइन्स क्या हैं दो हजार से भी ज्यादा पुरानी इंदिवारों के बारे में इस्राइल की एक यूनिवर्सिटी के दुआरा किये गए शोध के अनुसार इन काईट्स का इस्तिमाल जैनवरों के शिकार के लिए किया जाता था राजा टूद्स के मरने के बाद एजिप्ट में बड़ी रहस्यमाई पर उस्थित्य उत्पन हो गई थी इनकी कबर की खोज 1922 में हुई थी और बाद में ये इतिहास के सूपर स्टार बन चुके थे बहुत से लोगों को यहां तक नहीं पता होगा कि राजा अपनी जवानी के दिनों में काफी जवान दिखाई देते थे इतिहास कारों के अनुसार जब तक उनके पैस कोई पुखता सबूत नहीं होंगे वो किसी भी तरह के निशकट्ष पर पहुँचने में सफल नहीं होंगे इस कबर की खोजबीन करने के बाद गे समझ में आया कि इस शरीर में से कुछ हड़ियां गायब थी इसके अलावा इनके मृत्यू कैसे होई होगी ये भी एक रहसी ही है इस साल ब्रेटिश खोज करताओने खोज की और उनके सामने ये नशकट्ष निकला कि शरीर को जलाया गया था इसी वज़ा से उस पर जलने के निशान मिले हैं लेकिन इस निरने को लेकर कुछ लोगों ने कड़ा एतराज जताया उनके अनिसार अगर शरीर को जलाया गया होता तो उसके अलावा कुछ और निशान भी मिलते अगर आपको गीजा के पिरामिट रहसिमाई लगते हैं तो शायद आपने अभी ब्लाक बॉक्स के बारे में नहीं सुना होगा गीजा से 12 मिल दूर एक गुफा में 24 बड़े काले बॉक्स मिले हैं उनमें से हर ब्लाक बॉक्स का वज़न सौ टन के बराबर था कुछ लोग इन्हें एलियन का बॉक्स भी कहते हैं इन बॉक्स के अंदर क्या है इसके जानकारी जब आपको मिलेगे आप भी चौक जाएंगे इन बॉक्स के अंदर जैनवरों के सिर जैसी कोई आकरोते मिले है इजिप्ट में मौझूद काईरो शेहर से 100 किलोमेटर दूरी पर स्थित एक जगा है जुसका नाम है फल्यूम ओएसस इसे एजिप्ट का लॉस लेबरिंथ भी कहा जाता है फल्यूम एक और नाम से मशूर है जिसका सम्बंध मगरमच से है उसका ये नाम ग्रीक भाषा से जुड़ा है ये भी कहा जाता है कि पहले हम अगर मचनिया में तुरूप से पूजा के लिए आते थे लापिरिंथ के बारे में एक प्रसेद इतिहासकार ने उस तरह बखान किया है कि यहां एक बहुत बड़ा मंदर था जिसके अंदर 3000 चेंबर्स थे जिसमें से आधे जमीन के उपर थे तो आधे जमीन के अंदर थे ये भी कहा जाता है कि जमीन के अंदर मौझूद चेंबर्स का रास्ता पिरामिट तक जाता था पर वो प्रसेद इतिहासकार वहां तक नहीं गया कहा जाता है कि ये किसी बारा किंग के नाम से मशूर एक समूह के लिए जाने जाते हैं कुछ लोग कहते हैं कि ये खो गया है जबकि कुछ लोग का कहना है कि ये 19-20 सदी में मिल गये थे 1889 में पत्रों का एक लाबरिंथ मिला था जिसके कुछ लोगों का कहना है कि यह छट थे जब इन पत्रों को जांचा गया तब ये सामने आया कि लाबरिंथ जैसा ही कुछ था पर फिर बे इसके बारे में कुछ कहना मुश्किल है इजिप्ट के बारे में बहुत से लोगों को पताऊगा इजिप्ट मशूर है पिरामेड और ममी के लिए जमीन के नीचे से मिले ममी को देखकर यह पता चलता है कि जिस नजरिये से हम उने देखते हैं वो अलग है पेरिस में मौझूद एक म्यूजियम जिसमें इजिप्ट की बहुत से ममी एक साथ कतार में खड़ी हुई है इन सब भी ममी को लगभग 3020 से लेकर 3020 से पुरानी माना गया है इनके मूँ को देखे इसे जियोमेट्रिक शेप में बंधा गया है उनके पैरों के पैस एपरन भी बंधा हुआ होता है इनका एक और उदाहरन मिलता है क्रोईशिया के म्यूजियम में विक्टोरियन यूग में आप किसी से भी ममी खरीद सकते थे ममी को लपेटने के बारे में ज्यादा रिसर्च नहीं की गई थी लेकिन जब इस पारे में रिसर्च हुई तो पता चला कि एक रीती रिवाजों के किताब से लिए गया है हम लोग अकसर ये सोचते हैं कि बिजली बल्ब की खोच तो अल्थूनिक समय में हुए पर कुछ लोग हमारे इस बात से सहमत नहीं होंगे इजिप्शियन सभिता के पैस प्रकाश करने का कोई जरिया उपलब्ध था अगर आप डेंडेरा के मंदिरों के छट पर मौझूद नकाशी को देखेंगे तो पता चलेगा कि कुछ एजिप्शियन सभिता के लोग ऐसे प्रतीत होते हैं कि उनके हाथ में बेस्बॉल वाले बैट हैं पर यह कोई बेस्बॉल बैट नहीं बलकि आधुनिक समय में काम आने वाले लैम्प की तरह कुछ है विसोच के अनुसार यह जैसा देखता है वैसा है नहीं बलकि यह उगते हुए सूरज की तरह देखता है एजिप्शिन्स अपने पिरामेड के लिए विश्व विख्यात हैं पर बहुत से सबहता खास कर मध्ध और दक्षनी अमेरिका के अनुसार इनमें खासी समानता है कुछ लोगों के लिए यह महज एक संयोग की बात है कि आधोनिक सिविलाइजेशन में भी उन्हीं निशानों का उप्योग किया गया है सभी पिरामेड को उचा किसे उद्देश्य के लिए बनाया गया था शायद किसी उद्देश्य को प्राप्त करने के उद्देश्य से इसका उदाहरन एक एजिप्ट में बरबाद हुए पिरामेड को देखकर पता चलता है ऐसा पता चलता है कि 12,000 साल पहले आबुरा वाश में मौजूद पिरामेड 213 मीटर उचाई पर था और ये गीजा के आतिहासिक पिरामेड से भी उचा था कुछ लोगों का ये मानना है कि ये पिरामेड उर्जा उत्पन कर रहा था और ज्यादा उर्जा उत्पन करने की वज़ा से ये एक्स्प्लोड हो गया कई सालों के रसोर्च के बाद ये सवाल अभी भी खड़ा होता है कि ये पिरामेड बने कैसे होंगे इनके बनने के तरीके पर अभी भी डिबेट चलती रहते है पिरामेड को बनाने के लिए बड़े-बड़े पत्थरों का उप्योग हुआ है ये सवाल भी खड़ा होता है कि कैसे Egyptians ने इन बड़े-बड़े पत्रों को खीचा होगा और वो कैसे पत्रों की मदद से पिरामिट को शेप दे पाये होंगे 2014 में University of Amsterdam के Physics Department के द्वारा ये खोज की गई कि 1920C की सभी Paintings में इन पिरामिट का राज छुपा हुआ है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना और शेर कर देना और अगर आप हमारे इस चैनल पे नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी कर देना धन्यवाद